नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मिथुन राशि, सूर्य का राशि परिवर्तन होने जा रहा है 16 सितंबर को और सूर्य सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में प्रवेश करेंगे और यहाँ पर 17 अक्टूबर तक रहेंगे। देखिए मिथुन राशि वालों, अगर कोई प्रॉपर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो इस एक महीने में आप डिसीजन ले सकते हैं। अगर कोई वाहन लेना चाहते हैं, कोई बड़ा सामान खरीदना चाहते हैं, कोई उससे संबंधित फैसला लेना चाहते हैं, घर परिवार में खुशियों को बढ़ाने वाला ये वक्त है, तो उससे संबंधित आप यहाँ पर काम कर सकते हैं। आपके लिए उत्तम वक्त है। अगर घर परिवार में किसी तरह का कोई टेंशन है तो यहाँ पर वो दूर होगा, सुख शांति बढ़ेगा। जो लोग ट्रांसफ़र चाहते हैं नौकरी में, उनके लिए बढ़िया वक्त है। बिजनेस करते हैं, बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए, आपको जो भी डिसीजन लेना है वो अपनों की सलाह से लीजिएगा। तो मिथुन राशि के लिए सूर्य आपके ये जो गोचर है आपके सुख के भाव अर्थात चौथे भाव में, चौथा भाव माँ का होता है, वाहन का होता है, संपत्ति का होता है, सुख का होता है, एग्रीमेंट का होता है। घरेलू जीवन संपत्ति से जुड़े मामले पर भी ध्यान देने का ये घर है। तो माता पिता के स्वास्थ्य की थोड़ी सी यहाँ पर परेशानी हो सकती है क्योंकि केतु पहले से विराजमान है और सूर्य यहाँ पर आ जाएंगे, तो सूर्य केतु ग्रहण दोष भी बनेगा। ऊपर से देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि है सूर्य केतु पर, गुरु अभी वृषभ राशि में है, मंगल की दृष्टि है, मंगल मिथुन राशि में है। तो कामकाज के मामलों में थोड़ा दबाव है, थोड़ी सी लंबी दूरी की यात्रा की योग है, लेकिन फिर भी भाग्य का साथ मिलेगा। घर में कुछ बदलाव हो सकता है, आप मरम्मत करा सकते हैं, घर ले सकते हैं। घर में मेहमान आते हुए आपको दिखेंगे, यानी कि घर में मेहमान का आना हो सकता है, कोई शुभ मांगलिक कार्यक्रम होता दिखेगा। अब चूंकि सूर्य केतु ग्रहण दोष है, चौथे भाव में है, तो ग्रहण दोष के कारण जिस भाव में बैठे हैं उस भाव से संबंधित चीज़ों पर ग्रहण तो लगेगा, यानी घर परिवार के भी तमाम जो एक वातावरण है उसमें तनाव आ सकता है। माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना चाहिए। सूर्य केतु आपके चौथे भाव में है, राहु आपके दसम भाव में है। राहु भी आपके खासकर जो लोग जॉब करते हैं कार्यस्थल पर अनिश्चितता का माहौल बनाएंगे। केतु चौथे भाव में है तो चौथा भाव आपके काम को ही प्रदर्शित करता है, आध्यात्म की तरफ झुकाव देता है और केतु के प्रभाव से व्यक्ति का मन थोड़ा सा अस्थिर हो जाता है। ऐसे में कई बार आप अपने घर से दूर हो जाते हैं, चाहे वो नौकरी कारोबार के सिलसिले में ही क्यों ना हो। तो चौथा भाव सूर्य के गोचर से वाहन सुख की प्राप्ति तो करवाएगा, खेतीबाड़ी में सफलता देगा, विद्यार्थियों के पढ़ाई लिखाई के मामलों में संतुष्टि देगा और चौथे भाव में पेट छाती की भी समस्या थोड़ी यहाँ परेशान कर सकती है। हालांकि बारहवें भाव के ऊपर देवगुरु की दृष्टि है, बृहस्पति की पंचम दृष्टि जो है इस समय सूर्य केतु पर पड़ रही है और 16 सितंबर से 17 अक्टूबर तक गुरु की शुभ दृष्टि रहेगी तो आपको विदेशी काम में सफलता मिलेगी।
और इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कारोबार से जुड़े हैं तो सफलता मिलेगी, कोई बड़ा ऑर्डर मिल सकता है। बारहवें भाव में देवगुरु बृहस्पति हैं, वो आपको विदेश से लाभ दिलवाते हुए दिखेंगे आपके लिए। हालांकि धार्मिक यात्रा भी करवाएंगे, दान पुण्य करेंगे। मंगल की दृष्टि भी सूर्य के ऊपर है, तो यहाँ पर मंगल के प्रभाव से आपके अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा स्वभाव में, लेकिन थोड़ा सा उग्रता आएगा, साहस उत्साह भी बढ़ेगा। केतु के ऊपर दृष्टि की वजह से आपके मन में, आपके स्वभाव में आक्रामकता आ सकती है, क्रोध आ सकता है, इसका ध्यान रखें। चोट चपेट दुर्घटना ना लगे, इसका ध्यान रखें। मंगल केतु दोनों ही क्रूर है, अग्नि तत्व के ग्रह हैं, तो ऐसे में चौथे भाव पर यहाँ पर जो ग्रह का प्रभाव है आपके लिए चोट चपेट दुर्घटना से बचने का आवश्यकता है और बेवजह घर परिवार में क्रोध गुस्सा जैसी चीज़ें ना हो, इस पर कंट्रोल करने की आवश्यकता है। खूब पानी पीजिए, गंगा जल डाल के स्नान कीजिए, रोज भगवान सूर्य को जल अर्पित कीजिए हल्दी डालकर, ताकि आपका मन भी शांत रहे और आपके लिए यहाँ पर गुरु की कृपा और बरसे। तो केतु, सूर्य, मंगल इन तीनों का प्रभाव से घर का माहौल थोड़ा सा बिगड़ता दिखेगा। हालांकि सोलह छब्बीस सितंबर को सूर्य हस्त नक्षत्र में चंद्रमा के नक्षत्र में गोचर करेंगे और 16 सितंबर से सूर्य अपने ही नक्षत्र उत्तर फाल्गुनी में रहेंगे और 26 को हस्त नक्षत्र में जाएंगे। तो धन के स्वामी हैं, तो चंद्रमा के यहाँ पर नक्षत्र में आने से आपकी भोजन, वाणी, खान पान पर प्रभाव पड़ेगा, मीठे खान पान की तरफ रुचि बढ़ेगा। हालांकि आपके लिए समय अनुकूल रहेगा, शांत रहेंगे। मंगल केतु का प्रभाव से जो चीज़ें बिगड़ रही थी वो बहुत हद तक कंट्रोल में आ जाएगी। आपका मन भी बहुत हद तक शांत रहेगा और अवसर मिलेगा अपनों के साथ समय बिताने का। सूर्य क्योंकि चंद्रमा के नक्षत्र में है तो धन के मामलों में भी लाभ देगा, भाग्य वृद्धि के योग बनेंगे और आपके लिए बस खान पान की आदत का ध्यान रखिएगा। हम आपसे विदा लेते हैं, धन्यवाद। प्लीज़ लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें।